आज आपको पाटशाला में उस स्रड़क का चैप्टर बताने जा रहा हूँ जिस पर चलने से पेट्रोल बचेगे पीम मोधी की वो स्रड़क जो पूरे एशिया में कहीं नहीं है बॉस बारा फरवरी को देश को एक और हाई टेक एक्सप्रेस वे मिलने वाला है यह एक्सप्रेस वे है दिली मुंबई एक्सप्रेस वे का पहला हिस्सा हर्याना के सोहना से राजिस्थान के दौसा तक है जो बनकर तयार हो गया है और बारा फरवरी को प्यधान मंत्री नरेंद्र मोधी इसी हिस्से का उदघाटन करने वाले है ऐसी जमा जम सड़क है ये इसके बारे में अभी आपको बताऊंगा तो आपका दिल गदगद हो जाएगा अगर इत्ता सभी इंडिया के लिए फ्रेम होगा तो आपको नरेंद्र मोधी ने बनाया बीजेपी ने बनाया ये सब नहीं दिखेगा आपको दिखेगा कि बॉस इंडिया में ये क्या ही हो गया दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे जिसके शुरू होने का लंबे वक्त से इंकजार हो रहा था उसका एक हिस्सा शुरू होने जा रहा है बाकी इससे भी बन रहे हैं बीच-बीच के पैचेस बन गए हैं वो भी जल्दी शुरू हो जाएगे देश की राजदानी दिल्ली और देश की आर्थिक राजदानी मुंबई दोनों जगों की एहमियत के बावजूत कैसे बरसों तक दोनों बड़े शहरों की दूरी कम करने के बारे में सोचा नहीं गया उसके बारे में विस्तार से आगे आपको बताओंगा लेकिन सबसे पहले दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के बारे में थोड़ा आपको बताना चाहता हूँ ये जो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे जिसके बारे में बता रहा हूँ ये कमाल की चीज बनी है बॉस और आप कहेंगे कि भाई एक्सप्रेस वे तो लखनाव वाला भी है अरे बोस अभी इसके बारे में सुनियेगा तो अब आपको पता चलेगा कि क्या ही चीज बन गई इसकी कुल दूरी जो है अई मीटो ना या कुल दूरी यह है 1380 किलोमेटर 1380 किलोमेटर का एक्सप्रेस हुए है इसमें लेन कितनी होगी? आठ लेन है और यह 12 तक बढ़ सकती है एक्स्टेंशन कितना हो सकता है? इतने जगा बनाई गई है छोड़ी गई है कि 12 लेन का भी बन सकता है पांच राज्य से गुजरेगा मतलब पांच राज्यों को फाइदा होगा अब यह पांच राज कौन है? दिल्ली भी है इसमें हर्याना भी है राजस्थान भी है फिर MP भी है और गुजरात भी है लाज्ट में मुंबई पहुच रहा है तो महराश्र होई जाएगा तो यह दिल्ली, हर्याना, राजस्थान, MP, गुजरात और महराश्र, छे राज्जे हो गया एक तरीके से तो इसको छे कर दीजे छे राज्जे दिल्ली से मुंबई एक्स्प्रेस वे के लिए आपको जिन राज्जियों दूसरा रूट है दिल्ली, मुंबई वाया अजमेर, एहमदबाद यह 1410 किलोमेटर को रूट है इसमें भी 26 गंटे लगते अब जो यह दिल्ली, मुंबई आपको बता रहा हूँ एक्स्प्रेस वे इसमें समय कितना लगेगा आपको पता है यह 1380 किलोमेटर का है और इसमें समय लगेंगे दिल्ली से मुंबई पहुचने में 12 गंटे मात्र 12 गंटे अभी कितना लगता है जो आपको बताया 26 गंटा लगता है बोस मतलब वो एक्स्प्रेस वे बन रहा है जो सीधा 14 गंटे खा जाएगा खा जागा मतलब बचा देगा आपका कहां 26 गंटा लगता है कहां 12 गंटा लगेगा सुबा आप बैटे और गाड़ी से पहुच गए मुंबई दिल्ली से मुंबई पहुचाती है 15 गंटे 40 मिनट में यह नरेंदर मोदी ने आईसी सड़क बना दी पहुचा दी 12 गंटे में इधर से रेस लगाईए घरवाले को बोलिए तुम ट्रेन में बैटो मैं गाड़ी से जाता हूँ देखते हैं कौन पहले पहुचता है फिर उसको वहां मुंबई स्टेशन पे रिसीव कीजे बोली है लो मैं आ गया एक्सप्रेस वे यह मोहल हो जाएगा बहुच और अभी इसकी खासियत तो बताई नहीं आपको दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे को कई फेज में तयार किया जा रहा है और सोना दौसा स्ट्रेच इसका फर्स फेज है इसलिए जैसे जैसे जो हिस्सा बनकर तयार होता जाएगा उसे आम लोगों के लिए खोल दिया जाएगा दिल्ली और मुंबई के बीच एक्सप्रेस वे बन जाने से सिर्फ समय ही नहीं बचेगा पेट्रोल भी बचेगा प्रदूशन भी कम होगा और इन सब के अलावा जिन जिन शेरों से एक्सप्रेस वे गुजरेगा वहाँ एकॉनमिक डेवलप्मेंट भी तेज होगा कैसे होगा इसके लिए आपको एक्सप्रेस वे की कुछ खासियत बताता हूँ जो इसे सबसे अलग बनाती है ना ने बोला ना बोस ये सिर्फ समय बचाने वाला एक्सप्रेस वे नहीं है बहुत जमा जमा एक्सप्रेस वे एक तो ये दुनिया का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे होगा दुनिया का एक्सप्रेस वे बनाने में जर्मन टेक्नोलिजी का इस्तमाल हो रहा है पचास साल तक का समय बताया गया है कि इसमें टूट-पूट होने का कोई हिसाब ही नहीं है पचास साल तक भूल जाए कोई टूट-पूट नहीं होगी यह दावा किया जा रहा है एशिया का पहला ग्रीन ओवर पास इस पर बन रहा है अब ये ग्रीन ओवर पास क्या आगे दिखाऊंगा आगे डिटेल में एक्सप्रेस वे पर हेलिपैड बनाया जाएगा 120 किलोमेटर प्रती गंटे की स्पीड से गाड़ी दोड़ा सकते हैं हर 500 मीटर पर CCTV कैमरा लगा होगा एक्सप्रेस वे एक्सेस कंट्रोल होगा मतलब हाइवे के बीच में एक तरफ से दूसरी तरफ कोई भी आजा नहीं सकेगा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पर एशिया का पहला green overpass और green underpass बनाया जा रहा है आपने foot over bridge सुना होगा railway over bridge सुना होगा लेकिन ये green overpass और underpass क्या बोश इसके लिए आपको दो तस्वीर दिखाता हूँ बनिए अब जरा इस तस्वीर को देखिह यह जो आप तस्वीर देख रहे हैं। livre вес expressway की talks आपको दिखा रहा हुं कि यह किस तरह से होगी इसमें आपको दो टनल दिख रहा हैं यह दिखा यहां पर आपको एक टनल देख रहा है यह आपको दूसरा टनल दिख रहा है इस से गाड़िया गुजरेंगी यहां से गाड़ड़ि अगर यहां से गाड़ी निकलेगे दो अपने राश्ते बने हुए हैं मतलब ये उपर का हिस्सा जानवरों के लिए है कि आप यहाँ जंगल से निगलिए टहलते पे उपर से देखिया अरे ये अपने मिश्रा जी जा रहे है और शेर चला गया उपर से देखता कुई Chill का time pass नहीं हो रहे है किसी जानवर का ऊपर से देख रहा है गाणियों को कि कैसी कैसी गाणिया जा रहे है तो इससे फाइदा क्या है ये तो lightern note पे कह रहा हूं कि जानवर सड़क पे नहीं आपक तो हादसे नहीं होंगी तो इसके लिए क्या किया है साइड में न मजबूश शीशे लगा दिये गए यह देख रहे हैं यह वाला हिस्सा जो है इसको दिखा यह यह शीशा लगा हुआ है इस तरह का शीशा लगा दिया जाएगा तो इधर से जानवर नहीं आ सकता है लेकिन उसके लिए जगा छोड़ दिया इसे आओ घुम के जा वो भी आपको थोड़ी दिर में दिखाता हूँ आजा तब तक एक दूसरी तस्वीर दिखाईगे इसमें आपको कुछ जानवर जो है वो नीचे आते वे दिखेंगे जिसमें जो वीडियो दिखाऊंगा एक बार उसमें दिखाईगे बड़ी स्क्रीन जो आपको समझ में रहे हैं कि जो वीडियो है उसमें दिखता है कि कैसे कुछ जानवर जो है वो नज़र भी आ रहे है और ऊपर कुछ फ्लाइओवर जैसा दिख रहे हैं तो यह तस्वीर है यह पहला ग्रीन फ्लेश नहीं जानवर वाला वीडियो डाले ना बौस तो अंडर पास से गाड़िया निकल रही है ये देखिए ये अपना उपर देख रहे है उपर हाईवे है और नीचे जो है वो जानवर चल रहा है इसी तरीके से अंडर पास भी कहते है अनिमल अंडर पास मतलब जमीन पर जानवर गुमेंगे और जमीन से कई फूट उपर पिलर पर सड़क बनी होगी उससे गाड़ियां गुजरेंगी मतलब जानवर सड़क पर नहीं आएगा और नहीं एक्सिडेंट का चांच होगा तो दो चीज बना दी गई एक अंडर पास बन गया जिससे गाड़ी अंदर से जा रही है और दूसरे हिससे ऐससे बना दिये गए जहां ये ब्रिज उपर है और जानवर नीचे से गुजरता है मतलब प्रकृति का बैलेंस बना हुआ है एशिया में पहली बार ग्रीन ओवर पास बनाए जा रहा है राजिस्तान के बूंदी और सवाई मादोपूर के बीच ग्रीन ओवर पास तयार किया जा रहा है ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ग्रीन ओवर पास होगा मुकंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व के नीचे बकाइदा टनल बनाई जा रही है मतलब उपर बाद गुम रहे होंगे, नीचे टनल से गाड़ियां गुजर रही होंगी इसी तरह मातेरान एको सेंसिटिव जोन में भी टनल बनाय जा रहा है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे पर कुल पांच ग्रीन ओवर पास बनाये जा रहे है साथी तीन ग्रीन अंडर पास त्यार किये जा रहे है और इनकी कुल लंबाई साथ किलोमिटर होंगे साफ है कि दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस वे बनाने में इंसानों का तो ख्याल रखा ही गया है इसके बनने से जंगली जानवरों को भी कोई परिशानी ना हो इसका भी ख्याल रखा जा रहा है जो ऐसा पूरे एशिया में कहीं नहीं हो ऐसी सड़ा ये एक्सप्रेस वे जब पूरी तरह से बनकर तयार हो जाएगा तो इससे जानवरों का भी फाइदा उनको भी दिक्कत नहीं इनसानों का भी फाइदा लेकिन एक बड़ा फाइदा ये भी है कि इससे पेट्रोल भी बचेगा जब आपका सफर 26 गंटे से घटकर 12 गंटे का होगा दूरी घट जाएगी आप 120 की स्पीड पर चल पाएंगे गाड़ी माइलेज जादा देगी तो पेट्रोल भी बचेगा पैसा भी बचेगा और इसका कैलकुलेशन सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे एक बड़ जरा इसका कैलकुलेशन भी बताता हूँ कितना पेट्रोल बचेगा इसके बारे में अनुमान ये है कि करीब करीब दिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस वे बनने के बाद 32 करोड लीटर हर साल बचेगा इंदन और इसमें जब आप मिला रहे हैं तो पेट्रोल डीजल दोनों कर लीजेए डीजल पेट्रोल दोनों द्रक्रा की जो गाड़ियां से पैसे कितने बचेएंगे पैसे बचेएंगे करीब 32 करोड रुपए बचेगे तो ऐसा एक्स्प्रेस वे बन रहा है जिस पर आप चलिए तो आप क्या चलिएगा पैदल थोड़ी जाएगा चलने मतलब नहीं कहते हैं गाड़ी से चलते हैं गाड़ी चलेगी तो आपके पैसे भी बचेगे और CO2 सर्जन में 85 करोड किलोग्रा रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी लग रहा है 500 मीटर पर हर 500 मीटर पर दिल्ली मुंबाई एक्स्प्रेस वे समय बचाएगा जानवरों की जिंदगी बचाएगा पर्यावरण बचाएगा पानी भी बचाएगा इंदन भी बचाएगा सतर साल बीट गए लेकिन ऐसा कुछ सोचा ही नहीं कि दिल्ली और मुंबाई की बीच ऐसा हाईवे या एक्सप्रेस वे बना दिया गया जिससे दोनों शेहरों के बीच की दूरी कम हो जाए और रास्ते में पढ़ने वाले शेहरों को भी फायदा हो लेकिन प्रदानमंतरी नरेंदर मोधी ने इससे सोचा मार्च 2019 में दिल्ली मुंबाई एक्सप्रेस वे का शिला नयास किया और चार साल बाद ये एक्सप्रेस वे बनकर तयार होने वाला Economic Expressway 1 दिल्ली मुंबई Expressway बन जाने के बाद जैपूर, अजमेर, कोटा, उदैपूर, भुपाल, उजैन, इंदौर, एंदबाद, वडोदरा, सूरज जैसे आर्थिक केंद्रों से कनेक्टिविटी में सुधार हो जाएगा जैपूर, कोटा, इंदौर, वडोदरा और सूरज बड़े अध्यों की केंद्र है अगर मुंबई और दिल्ली से इनकी डारेक्ट कनेक्टिविटी हो गई सड़क के रास्ते तो इससे उन शेहरों को भी बड़ा फायदा होगा दिल्ली जैपूर कह रहे हैं कि दो गंटे में आप पहुच जाएगा तो आप सोचिए कि वहाँ टूरिजम कितना बढ़ जाएगा तो लेकिन सत्तर साल से किसी नहीं दिमाग ही नहीं लगाए